हमारी जो संगतियां है वो संगतियां की डेट फिक्स है 31 तारिक की गड़की है और 24 तारिक की जो बहुत संगति है वहला के जो संगति की नहीं होती है करता तो व्यक्ति ही है काम सारे वक्ति करेंगे लिए पर और अब एक हमारा जो काम करने का तरीका है एको पठाग, एक समिती भी बन रही है और धिद्रे उसके मेंबर भी आ रहे हैं जो इसको मैनेजमेंट को समा लेंगे पूरे को जो पूरे काम को देखेंगे कि नियम के नुसार चल रहा है या नहीं चल रहा है क्योंकि संगतियां जो होती है वो संगत की होती है संग की होती है व्यक्ति की तो व्यक्तिगत पार्टियां होती है इसे यहां व्यक्तिगत पार्टि तो है नहीं यह संगतियां सारी सारी संग की है और यह संग की ही प्रॉपर्टी है बाद में भी कोई सौ साल बाद भी यह नहीं कह सकता यह संग का फर्ज होता है पूरे संग का फर्ज होता है कि अगर संगने कोई मीटिंग या संगने कोई संगती या संगने कहीं जाने के लिए कहा है तो हर संभब कोशिस करनी है कि वहां पहुंचना है यह ठीक ऐसे है जैसे अपने लूले लंगने भाई को खड़ा करना है और लूले लं नहीं है, एक हाथ नहीं है, एक अकिला भाई एक पैर से चल नहीं सकता, जब तक खड़ा नहीं होगा, काम नहीं कर सकता, दूसरा भाई दूसरे अकिले पैर से चल नहीं सकता, एक हाथ से काम नहीं कर सकता, पर दौनों भाई अगर मिल जाएं तो उनकी दो टांग हो जाएंग और उनमें सामज़स्य और बिलेंस होगा समझदारी होगी तो वो दोड़ जाए ठीक वैसे ही हमको अपनी जो लोग हैं उनको खड़ा करने के लिए उनको चलाने के लिए उनको दोडाने के लिए हमें वहाँ जाना चाहिए जहां हमारी संगतियां होती है इसमें कुछ पैसा खड़ा पर वो पैसा इतना नहीं है जितना कि हमें खड़ करना चाहिए पांच परसेंट का तो बावासापका आदेश है इसनिए जो कमाते हो उसमें से पांच परसेंट रिसोर्सिस प्राइम मनी जो भी कुछ असको निकाल दोगे तो वो अपने ऊपर खड़ करना है जाने इसका मतलrule है कि आपको वीज दिन मैंसे एक दिन देना है कम से कम तो पूरा एक महेंने के अंदर डेड़ देना आपको देना है तो समय आपको देना पड़ेगा गईए जाना पड़ेगा अपने लिए औरों के लिए नहीं दो प्राठे औरों के भी हैं पर इतना तो कर लेते हैं तो यह सारा की सारा जो प्रोसेस है यह पुराना प्रोसेस है जब हम अपने भाईयों को खड़ा करते थे पर यह प्रोसेस हमारे हाथ से निकल गया पर जैनियों नही चैने कोई वमण नहीं होते हैं भारत कहीं हैं तो जैनियों नहीं छोड़ा तो जैनिक्राइब्स करते हैं पर हम लोग व्यापार भूलके जैनियों ने याद रखा उन्हें बढ़ाये तो जैनियों में जब कोई दुकान खुलनी होती है और These सिंधियों का भी है जो सिंध प्रांद के लोग हैं उनका भी है तो वो दुकान का उद्घाटन करने का कार्ड सब को भीजते हैं अपने सारे रिस्दारों को अपने दोस्तों को अपने जितने भी जानकार होते हैं उनको कहते हैं जी के हमारी कपड़ी की दुकान खुलने वाल और वहाँ पर सिर्फ खाने बने हुए हैं और वहाँ एक कपड़े का कत्रा नहीं और कपड़े की दुकान हैं वो सारे लोग जितने भी उसके रिजदार जानकार दोस्त होते हैं जिनको वो बलाता है जो उसके समुदाय के होते हैं वो सारे आते हैं और वो सारे के सारे आते है और दुकान का उध्गाटन होता है और उस व्यक्ति को जो दुकान का उध्गाटन करा रहा है, जो उसका मालिक है, जो दुकान चलाएगा, उसको वो पैसा देते हैं, कहते हैं, दस हजार हमाई तरफ से, बीस हजार हमाई तरफ से, पच्छिस हजार हमाई तरफ से, पचास हमा और फिर वो कपड़े की दुकान चलाता है पर वो पैसा बापस नहीं करता उनको जब कभी किसी और की दुकान खुलती है तो वहां वो पहुंचता है उसको निम्टर सनाता है तो जिसने वो पैसा दिया है चितना दिया है उससे जादर रिटन करेगा या वो पैसा देगा हिसा कराने का कोई दहेच के पटा था ही नहीं पर यह बेकार की परथा यह बेकार की प्रमपरा हमारे दमाग में डाल दी हमारे लोग करक树 बला दिया समाज पे उसमें हमारे लोग कन्यादान करके लिखवाते हैं दो रुपे पांच रुपे प्राने जमाने में आजकल तो ग्यारे सो रुपे किस सो रुपे पांच जार रुपे लिखवाते हैं और उसका एक रेश्टर मेंटिन करते हैं किसने कन्यादान में कितना कि कन्यादान में दिया हुआ पैसा फर्टाइल नहीं है यानि बढ़ेगा नहीं क्योंकि वह ब्यापार में नहीं है पर ब्यापार में दिया हुआ पैसा बढ़ता है इसलिए वह बढ़ गए हम घट गए जो सिंदी है जो जैनी है उन्होंने ब्यापार में पैसा लगाया तो पै चले गए और जैनी सारे ब्यापारी बड़े होते चले गए यह जो टांग से टांग बांग के दोड़ने वाली बात है इसके लिए हमें 24 तारिकों यमना नगर में सभी को पहुंचना है और यह जो समण संग के नियम है जिसमें साफ कहा गया है कि एक कार में चार कम से कम बैठ है क्योंकि उस दिन तीज भी है और महिलाओं की संगती होगी तो महिलाओं को साथ लेके जरूर आना क्योंकि महिलाओं को साथ लेके नहीं आओगे तो संगती किसकी करोगे कम से कम जितने नर आते हैं अगर उतनी नारी नहीं आई तो संगती में क्या हुगा पहली महिलाओं पूरा थियाम है तो लीग रांड होटल में आपने पहुंचना है और वहां जूले भी पढ़ेंगे हो सकता है महंदी वाला भी आए खुशियों का वहां पूरा माहूल रहेगा और हर एक व्यक्ति को आदा हर परिवार को व्यक्ति को नहीं हर परिवार को आदा किलो गेवर क् सबसे अच्छी क्वालिटी का सबसे बढ़िया डबे में लेकर वहां पहुंचना है कुछ दिन हम मिठाई भी खाएंगे सब लेकर आएंगे मिठाई खटी करेंगे खाएंगे नई बात होगी एक नई चीज होगी तो यह जो जुलाई के अंदर जो संगती आ रही हैं यह द वो कम करना है और अपने एक्जिकुशन पार्ट का यानि काम के पार्ट का बढ़ाना है इसलिए यहां अब काम की बात करने के लिए सब को बताना चाहिए मेरी तनी त्यारी है मैं आ रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मुझे यह दिक्कत आ रही है मुझे यह चना रही है जैसे 23 सेप्टेम्बर को हमारा बड़ा दिन होता है कि बावा साब में जो संकल्प किया था वह संकल्प भूमी में वहां लोग जाते हैं इस वार वहां इंत्याम बड़िया हुआ है हॉल बुक हो गया है उस हॉल में पांसो से लेकि हजा लोग आ सकते हैं असी की मेरे खाल में अभी तक यहां से रेर्वेशन हो गई है और दो सुड़ाई सो तक की तेश सट्टमबर तक हो जाएगी पर देर ना करें अभी टिकेट हैं वो जो हमारे कलकरा सरें वो बता रहे थे कल के टिकेट अभीलेबल है और अगर किसी की उमर पचास पसपन है तो साठ कर दे अपनी वर बढ़ादे तो उसको रेर्वेशन वैसा ही मिल जाएगा तो जाने का लें बादी योग सर हैं बाकी प्रिकासिंग सर हैं बाकी जतिलाद देशाई सर हैं बाकी जो हमरे कटके सर हैं वो सरन डिटेल आपको बढ़ा देnez पर काम के जो रहतार हैं उसको नाय माय देखने से कोई फायदा नहीं है यह संग बार बार नहीं पैदा होते यह तो हमारा अच्छा समय रहा है यह हमारे महापुर्सों का कोई ऐसा पुन्य रहा कोई ऐसी बात रही कि हमें यह बात किलिक कर गई और यह समझ में आ गया संग्ठन से बेड़ा पार नहीं होने और भारत के अंदर जितने भी संग्धन है आज तक जितने भी हैं वह उन्होंने कोई अपना उद्द्ध से पूरा किया नहीं और उनका कोई काम पूरा 100% हुआ यह एक संग्धन बता दो मुझे किसी भी तरह का चाहे वह राजनितिक हो चाहे वह धम का हो चाहे वह सामाजिक ह का हो जिसने उद्ध से को 100% 100% पूरा किया हो संग्धन उद्ध का उद्ध से पूरा करने से कोई लेना देना नहीं है वो किसी को नहीं बताते कि क्या हुआ क्या नहीं कोई जबाब देज नहीं है क्योंकि वो हमारी ख्षा के रशा नहीं बने हैं हमारे दबाब में नहीं है वो हमारी बात नहीं सुनते हैं, वो हमारी बात नहीं सुनेंगे, क्योंकि वो हमने नहीं बनाए, वो लोगों ने खुद बनाए हैं, हमारा तो संग है, तो संग हमारी बात सुनता है, तो यहां कोई बात जब तक लोगों की सहमत ही नहीं होगी, वो होती नहीं है, चाहे वो अ मजबें नहीं आई एसको कोई महат communicate reads यह यह अभी वह होताया है पर एक खास बात क्यों पहले है वह संग हमेंसा जीते है और संग चाएं हमारे हो चाएं विरोधियों के हो संग अगर विरोधि के विरोधियागा तो वह भी कितेगा और हम बनांगे तो बत प्हीं क्या है उसकी और संग में चेलेंज आते रहते हैं जाते रहते हैं चेलेंज आते रहते हैं पर चेलेंज संग के लिए फीट का काम करते हैं खाने का काम करते हैं जितना बड़ा चेलेंज जितनी जल्दी आएगा संग उसको उतनी जल्दी पूरा कर लेगा एक चेलेंज आया हम अपने फादर के साथ जो संठंते जहां वो काम करते थे वो देखा, सब कुछ देखा, पर ऐसा कभी नी देखा, कि चार सो लोगों की संगती लगाओ और साथ सो आ जाएं, ऐसा कभी नी देखा, कि हजार लोगों की संगती लगाओ और पंदर सो आ जाएं, ऐसा कही नी देखा कि एक सार टिकेट भूख हो जाए, लोग अपने आप टिकेट भूख रालें कि 80 होगे और 90 होगे, और 100 होगे, 300 होगे, ऐसा कभी नी देखा कि सारी चीन्जह कम पड़ जाएं, विवस्ता कम पड़ जाएं, यह संग में कमाल हो रहा है, यह संग में चमतकार हो रहा है, वो महापुर्षव का असिरवाद है जो अपने आप बढ़ रहा है अपने आप बढ़ रहा है पर इसको रोखने के लिए भी लोग आगे हैं और बाहर के लोग नहीं आए हमारे खुद के संग्ठनों के नेता दरसल यहां हम जितनी भी बात करते हैं हमारी बात जो रुखती है संग्ठनों के नेताओं पर रुखती है संग्ठन के लोगों पर नहीं रुखती है संग्ठन के नेताओं को हमने पहले भी अपील की हम बारवार भी अपील करते हैं पर उनके कान पर जू नहीं रहती है और उनको संग्ध दुस्मन लगता है और दुस्मन लगने का एक से कर्थे इसन्य नहीं पैसा चला जाता है और पैसा चला जाता है तो उनके होगा संग को कोई है तो बहुत बड़ा सब्सक्राइब बढ़ा ही नरुदे कर ट्राइब में पर पांच्श पांचे साल पेले हमारा गयर राजनेतिक होगा और गयर धार्मिक होगा और हम तो बावा साथ का बुद्ध का फोटो भी नहीं लगाएंगे बड़े च्छी बात है आपकी चान पचान पूरे देश में हैं आपने बड़ा अच्छा काम किया हुआ है सब लोग आपको जानते हैं अगर नंबर हो हो तो हमें देदो मोटी फाइल वेर पास जैती है मैंने का जी फोटो कॉपी कराके दो बड़े खुस हुए तुरंट गए और फोटो कॉपी कराके वो तीन सो चार सो पेस्ट थे पूरे-पूरे कराके लाके दे दिया तो वो जब इतने खुस हुए नो लगा कि यह बंदा ह साहिता कर तो हमारी सॉहाइटा काम करेगा तो मैंने उनसे कहा कि भाई आप जो संग्ठन बना रहे हो जो तरीका संग्धन का है ऐशी तो बहुत संग्धन है आपने मांगा मैंने दे दिया मैंने आपको टो का नहीं मेरे घर आय ओ चाय पी ओ नास्ता करो मेरे भाई ओ कोई अंदर तक घुशके देखा इन में ये तो भाईया एगोर एहम के बड़े-बड़े पेड हैं इनकी जड़े बहुत गहरी है ये ये बुड़े हो जाते हैं छोड़ते नहीं है इनके पास कोई नया आइडिया नहीं है और संग की सोच तो कहीं दूर दूर तक है नहीं बस बद पदादिकारी चंदा पैसा और चार-पांच इनके काम साले में अगर बुद्धिष्ट लोग हैं तो वह क्या करेंगे धंचक पवंतर आ रहा है अभी चौदर तारिक को उस पर जाएंगे या एक चौद्य अक्टूबर को धंदिक्षा कराएंगे या बुद्ध जहनती पे यहां भईया सबका फिक्स है और तो और जो जो सामाजिक संग्ठर ने उनका भी फिक्स है उनके दिसंबर में बड़े अदीवेसन लगते हैं और उसकी वो छे मनी पर त्यारी करते हैं जबीन को कराते हैं फ्र पैसे खटा करते हैं और उसके बाद वह आराम से चोटे- इसको कोई काड़ने सकता है इसलिए विरोध में आये तो वो आये जो नेता थे पर एक भी व्यक्ति विरोध में नहीं आया वह साय लोग कहते हैं आप आप सब बोलते हो आप गाली देते हो आप ऐसा करते हो सारी वीडियो उठाकर चेक कर लो जितनी भी यह पोटल पर एक किसी व्यक्ति को एक गल नहीं किसी महिला को एक नहीं कि किसी का अपमान नहीं किया और यहां कोई मान सम्मान भी लेने आता है तो हमें बड़ा आजीव सा लगता है अरे मान सम्मान तो इतना खुम मिला है दवा के और कितना मान सम्मान होगे अब संग को अगर मान सम्मान मि जायगा पर एक सब्द काहा एक अफसाद नहीं काहा निकम्मा कहा में ןकम्मा काम ना लाइक को हरामखुर जो बिना मेहनत्ती खाता है चंदबाज काहा जो खाता है संग्ठाद्दण दोक्वाज काहा जो 44.000 मेंने की हमने अगर कीशी को कोई गाली फोती है जब cultural काम ना करने वाले को अप ये कहोगे के हैografika है ये कम् मा है ये कम्मा है ये कम्मा है तो हूँ तो काम करे का क्या कहोगे किसको कुछ कहना नहीं है तो सब्सक्राइब ठीक हो गए तो काम बढ़िया चला है उपने घर जागे बैठो क्या जो रूटे फिर कहने की तो बैइ कहोगे तो उसी को जहां से हमारी आफ़त आ रही है जहां से आ रही है कहना तो पड़ेगा और कहने में किसी को दर्ट होता है तो रास्ता पता दे वे रास्ता क्या है बिना कहे मानते नहीं लोग तो पूरी दुनिया में डंडे लेकर रिवलिशन करते हैं डंडे लेके जो पूरी दुनिया के अंदर जो करांतिया हुई है लोग उन्हें डंडों के है किसी नहीं कहा भलकर यह कहा आप ठीक करें कि यह कहते हैं कि यह यह बात ठीक है यह बात ठीक है इसको काटने कोई नहीं आया आज तक कोई नहीं कहने आया जिनको नेता बनना है जिनको चंदा लेना है जिनको पार्टी पार्टी करनी है वो जरूर लोगों को कहते हैं जी वहां अपसब्द कहते हैं अपसब्द कहते हैं एक अपसब्द नहीं बता पाए कोई लोग हम अपसब्द जाता है चोड़ी डाड़ी मतन का होता है इसलिए जिसको अब सब्द लगते हैं वो संग्ठन वाला आदमी है वो विक्तिकत आदमी है वो चंदे वाला आदमी है वहना तो बुरा लगने का मतलब नहीं है काम जो कहते हैं जो बात कहते हैं वो बिलकुल गंके की चोट पर कहते हैं और लोजिकली कहते हैं तरक करने को सब लोग त्यार है इसलिए काम बढ़ रहा है इसलिए लोग समझ में आ रहे हैं कि भाई जान बचानी है तो हमको इखटा होना पड़ेगा जान बचानी है बच्चों की तो और कोई संडे को संडे डस वाथ लगी है एक बाद में लगी तो दो निजी बुड़े संडे की क्या काम संडे को संडे को क्या क्या आपने कई किases लगाओ अगर आप की मंदे को लगा आपके सोचरे हो कि आपको कोई आदेश करेगा यहां संग में कोई आदेश नहीं करता अपनी मिटिंग लगा और फोटो बेज दो दस गोल्डन रूल आपके पास हैं संग सेवा के नियम आपके पास हैं पूरी आडिलोजी आप समझ चुके हो इससे फाल तो कोई आडिलोजी किया करेंगे जूने जूने के बाद क्या करेंगे तो ऊसी से पूछ लो कि थो क्या ना चाहता है तो वो किसना कुछ बतावब क्या बताएगा हो जाए यह यह कुशन करेगा इसका हमारे पास जवाब है बागी प्लान हमरे पास है कोई पूछिए आपको अप्लान क्या है हमारा प्लान पुलकुर्पस्ट है पहला काम हमारा एक खटा होना और दूसरा काम है कि एक खटे हुए लोग उस समय जो परशानी होगी और जो लेके लंबे-लंबे प्लान बनाते हैं, 29 लाग प्लान है, मारे पास हर संग्धन अपना प्लान बना के रेश्टार आफिस में जबा करता है और वहां से एक नंबर लेता है, उसको सम्मिधार बोलते हैं, उसमें वो क्या करेगा, उसमें उसको लिखना पड़ता है, कि उसके उ कोई कपड़े होंगे खाना भी नहीं था नंगे पैर कभी जिंद्गी में चपन नहीं ऐसी पेड़क नीचे बैठके आराम से ग्यान प्राप्त किया और साथ हफ्ते तक प्रैक्टिस की और सोचा कैसे करेंगे और धीर जीरे जो आफ सकता पड़ी बंता चला गया पांच हैं उनको छोड़ती हैं काम बढ़ चला है लोग धा दाड़ा है है जितने तेज़ से जीते हैं जो जो जूड़े हैं वो जीते हैं चलम करना पड़ाएगा इसी काम की स्वेट नीं आंए ऐंऊ-पांच-पान भी चैका भले पैंठ मिकी मिटिंग बताई हमारी पांच आदमी की मिटिंग संड़े को लगेगी या दसाद में की मिटिंग हमारी यहां लगेगी पांच पांच करके हम पांच लाग हो जाएंगे आ बेव बे na कर के करोड हो जाएंगे ह Пон에서 घ़ला ही जब हमारा मन हो जाएगा कोई आद्मी यह कहे कि कैसे ये लोग इखटे हुए तो इनको भाशन पेल जाओं और भाशन एक तारिक से बंद कर दी है इसलिए वो कॉलंबी खतम है वो मामला भी खतम है संग में सारी बुराइयां संग को नमामी संग को नमस्कार संग को सलाम धन्यवाद आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या पर्मिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना right हैस पे कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद सरेन गच्छामू संगं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू तूतियम् पी धम्मं मर्सेनु गच्छाम। तूतियम् पी धम्मं सर्नं गच्छाम। तूतियम् पी संगं सर्नं गच्छाम। तूतियम् पी सर्नं सर्नं गच्छाम। ततियं पी बुद्धम सर्ण गच्छाम। पी बुद्धम सर्ण गच्छाम।